नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे यूटूब चैनल पर और मौसम की इस वीडियो में मौसम का हाल हम आपको अगले दिन का बताने वाले हैं, अगले 24 गंटों में किस परकार का मौसम रहेगा आपके शहर में वो सभी परकार की जानकारी आपको दी जा अनेक परकार के अच्छे अच्छी खबरें जानने के लिए मोसम का हाल जानने के लिए चीन से जुड़ी हुई खबरें और परधान मंत्री मोदी से जुड़ी हुई खबरें और अन्य देश विदेश की खबरों के लिए आप लीज सब्सक्राइब आवशे ही रखें तो दोस्तों बात कर लेते हैं मोसम के हाल की मोसम का हाल उत्र भारत में बहुत ही अस्त वेस्त रहने वाला है सभी परकार की मोसम अगले दिन तक यहां पर रहने वाले हैं लुध्याना और चंडीगड में मोसम का हाल ठीक ठाक रहेगा लेकिन हलके बादल भी होने की बहुती बड़ी आसंका है भोपाल पटना की बात करें यानि की बिहार की बात करें तो मौसम ने बहुती बड़ा करवट लिया है यहां पर बारिश के हालात बने रह सकते हैं और बिहार और पटना में टेज हावाई भी चल सकती है वारा नसी और अमरीच सर जमू वारा नसी में तापमान और मौसम सामाने रहने रहने वाला है और अमरीच सर की बात करें तो अमरीच सर में बहेंकर गर्मी कापर कोप देखने को मिल रहा है जमू और कस्मीर की बात करें तो ठंड बनी रहेगी यहाँ पर तापमान सामाने से कम ही रहने वाला है फरीदाबाद की बात करें तो फरीदाबाद में तापमान बहुत ही गर्मी वाला रहने वाला है तो यहाँ पर सामाने से ज़्यादा तापमान रहने वाला है दिल्ली, गुड़गाउं और अधिकतर उत्र भारत में बारिश का माहूल बना रहेगा और तेज हावाई भी चल सकती है तो अभी बात कर लेते हैं वेस्ट इंडिया के तापमान की वेस्ट इंडिया में एहम्दाबाद, सूरत और पूने तक हलकी बारिश के आसार बने हुए हैं मुंबई और जैपूर में तापमान सामान्य बना रहेगा लेकिन यहां पर भारी बारिश भी आने की संभावना है नासिक, सोलापूर और कोलापूर की बात की जाए तो यहां पर तापमान सामाने से थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा तो यहां पर बारिश के आसार बिल्कुल भी नहीं हैं और यहां पर भीशन गर्मी के पढ़ने के पर को दिखाई दे रहे हैं तो यहां पर तापमान 45 डिग्री से उपर ही रहेगा और अभी बात कर लेते हैं साउथ इंडिया में किस परकार का तापमान रहने वाला है तो साउथ इंडिया में चेनई बैंगलोर, हैदराबाद, केरल में तापमान सामाने से थोड़ा ज़्यादा रहेगा तो यहां पर गर्मी बहुत ही ज़्यादा पढ़ने वाली है रांची और राइपूर में तापमान बिल्कुल सामाने बना रहेगा तो यहां पर नहीं ज़्यादा गर्मी पढ़ने वाली है और नहीं ज़्यादा थंड के आसार है तो यहाँ पर तापमान सामन्य बना रहेगा तिरुवनत्पुरम में भी तापमान सामन्य बना रहेगा और अभी हम बात कर लेते हैं कि कहाँ पर तेज हवाय चलने के आसार दिखाई दे रहे हैं और अगर बारिश की बात करें तो बारिश अडिकतर पस्चिमी भारत में हमें देखने को मिलेगी तो दोस्तों मोसम की वीडियो में इतना ही हम आप से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए बहुत अच्छे अच्छी खबरे लेकर आने वाले हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखें और नोटिफिकेशन को चालू रखें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें धन्यवाद और आपके सहर का मोसम फिलाल कीश परकार का है तो आप नीचे कमेंड बॉक्स में आवश्य ही लिखें और अपने सहर में मोसम के स्थीति आवश्य ही बताएं तन्यवाद